namaskar दोस्तों, आप देख रहे हैं the prime take. आज मैं आपको हमारी पहली वीडियो में एक VR box second generation यानी कि एक VR box 2.0 की एक unboxing दिखाना चाहता हूं, जो कि मैंने Amazon.in से मंगवाया है। तो दोस्तों आइए हम पैकेज देखते हैं। ये रहा दोस्तों वो पैकेज जो मैंने Amazon.in से मंगवाया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे Amazon Prime लिखा हुआ है, क्योंकि Amazon Prime इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि मैं एक प्राइम मेंबर हूँ, मैं रजिस्टर कर चुका हूँ। Amazon Prime से रजिस्टर करने के लिए भी मैं आपको एक वीडियो दिखा दूंगा। मुझे Amazon Prime member बने हुए अराउंड 15 डेज हुए हैं और मुझे ये डिलीवरी बहुत फास्ट मिली है, यानी कि सिर्फ 2 डेज। नहीं तो मेरे को Amazon से जो भी पैकेज पहले आए हैं वो 5 to 6 days लगाते थे। तो प्राइम is very good दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम इसकी unboxing करते वक्त इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों ये रहा हमारा एक VR box 2.0 virtual reality glass. Everything is possible if you can change another eyes looking to this world. दोस्तों ये टैगलाइन बहुत अच्छी है। आप देख सकते हैं हमारा जो ये VR box है ये बहुत अच्छी पैकिंग में आया है। साइड में एयर फ्लॉप्स लगे हुए हैं ताकि हमारा प्रोडक्ट बिल्कुल सेफ रहे। तो जल्दी से मैं इसको बाहर निकालता हूँ। ये रहा दोस्तों हमारा एक ब्लूटूथ रिमोट कंट्रोलर। ये बॉक्स मुझे बहुत चीप प्राइस पे, low price पे मिल गया है। ये पैकेज, ये मैं पैकेज मैंने सिर्फ 515 रुपीज़ में ऑर्डर किया है Amazon.in से। इसके best बाय लिंक्स मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दोस्तों आपने सोचा होगा, आपने देखा भी होगा कि 515 में ब्लूटूथ रिमोट कंट्रोल के साथ ये बॉक्स थोड़ा बहुत ही ज़्यादा सस्ता है। ये बॉक्स वैसे 400 to 300 के बीच में सिर्फ और सिर्फ बॉक्स मिलता था और ये ब्लूटूथ रिमोट कंट्रोलर हमें अलग से 200 रुपये तक का लेना पड़ता है। तो दोस्तों टोटल हुए 400 और 200 600। ये मुझे सिर्फ 515 रुपीज़ में मिला है। तो चलिए इसकी unboxing करते हैं।
इसे मैं रखता हूँ साइड में। दोस्तों, इसकी unboxing करने से पहले ये है रहा हमारा चैनल the prime take. आप इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियोस आपके लिए लेकर आता रहता हूँ, like unboxing, reviews, how to dos, tips and tricks, information and tech news, all these stuff. तो दोस्तों चलिए हम पहले एक ब्लूटूथ रिमोट कंट्रोलर की unboxing करते हैं। वाइट कलर के बॉक्स में है। ये रहा दोस्तों वाइट कलर का एक ब्लूटूथ रिमोट कंट्रोलर। आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा लगता है। दो बटन यहाँ पे हैं, एक रोलर यहाँ पे है, एक फंक्शन की power button, above, down, volume up, low. तो दोस्तों ये रहे बटन और दो बटन यहाँ पे हैं। एक बटन इसमें से काम करता है आपके कोई भी फंक्शन को फॉरवर्ड करने के लिए, और ये बटन काम करता है उसी फंक्शन को बैकवर्ड पीछे लाने के लिए। तो ये रहा। यहाँ पर हमें बैटरीज नहीं मिलती हैं, यहाँ पर AAA battery लग जाएंगी जो कि 1.5 वाट तक का ये सपोर्ट कर लेता है। तो दोस्तों आपको बैटरी इसमें डालनी पड़ेंगी खुद ही। और क्या है पैकेज में दोस्तों, ये है एक यूजर मैनुअल जो मैंने आपको अभी बताया है फंक्शन की इसके बारे में। ये आप यहाँ देख सकते हैं। आप इस वीडियो को पॉज करके एक बार और पढ़ सकते हैं। दोस्तों ये जूम हो गया है, फोकस आ गया है, आप इसको पॉज करके पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों मैं इसको रखता हूँ। अब हम unboxing करते हैं हमारे VR box 2.0 virtual reality glass opening. दोस्तों आप देख सकते हैं जेनरिक VR second box, इसका एक बार कोड है, वाइट कलर, मार्केटेड बाय, ये मैन्युफैक्चर की डिटेल्स दे रखी हैं एंड इसका MRP देख सकते हैं 1999। दोस्तों मैं आपको फोकस करके दिखाता हूँ, आप देख सकते हैं 1999 और ये हमें सिर्फ 515 रुपीज़ में मिला है। तो दोस्तों हम आगे बढ़ते हुए इस बॉक्स को खोलते हैं। दोस्तों ये खुल गया।
तो ये है एक यूज़र मैनुअल, इस VR को कैसे यूज़ करना है। इसमें चाइनीज़ में भी लिखा है और पीछे इंग्लिश में भी लिखा है, आप इसको पढ़ सकते हैं। मुझे पता है इसलिए मैं नहीं पढ़ूंगा। आपको इस VR box plus Bluetooth remote controller की एक रिव्यूइंग वीडियो मैं आपको कुछ ही दिनों में इस चैनल पे पोस्ट कर दूंगा, तो आप इसकी रिव्यू वीडियो भी देख सकते हैं। उसमें मैं आपको इसके सारे प्रोज एंड कॉन्स भी बताता रहूंगा। तो दोस्तों ये रहा हमारा एक VR box 2.0 second generation. दोस्तों मैं 2.0 इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इस VR box का एक पहले भी वर्जन आया था 1.0, जो कि अच्छा था, पर 2.0 लेटेस्ट है, इसलिए मैंने लेटेस्ट मंगाया है ताकि आपको हर एक चीज़ लेटेस्ट ही दिखाऊं। दोस्तों ये रहा VR box. हम इस स्लिप को उतारते हैं। आप देख सकते हैं कितना ब्रांड न्यू है, कोई रिफर्बिश प्रोडक्ट नहीं है। ये इस तरफ ऐसे लेफ्ट में टैग हो जाता है ताकि जो भी आप इसके अंदर फोन डालें उसका कैमरा व्यू आपको आ सके। यहाँ की तरफ आप देख सकते हैं ब्लैक एंड वाइट कलर का है, बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी है, प्लास्टिक बहुत बढ़िया है, नो डाउट। एंड इस तरफ आप देख सकते हैं लेंसेज, मैं स्लिप उतारता हूँ। ये स्लिप्स मैंने उतार दी हैं लेंसेज से। लेंसेज बहुत कूल हैं, बहुत बहुत ही ज़्यादा ब्राइट हैं। मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई ब्लरिंग जैसी कोई भी व्यू में हमें ब्लर दिखेगा। दोस्तों आप पैडिंग भी देख सकते हैं, पैडिंग बहुत सॉफ्ट रबर की है, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही सॉफ्ट। यहाँ हमें नोज की जगह भी दे रखी है, इसलिए नोज में भी शायद कोई पेन नहीं होगा इसको। वैसे ये बहुत बड़ा दिख रहा है मुझे, हम पिक्चर में देखते हैं हमें इतना साइज हम नहीं सोचते इसका, ये बहुत बड़ा है। ये हमें पहनते वक्त कोई प्रॉब्लम ना करे बस। दोस्तों ये रही हमारी एक लेदर, ये रही लेदर की पैडिंग, पैडिंग नहीं कहेंगे, लेदर इस पे लगा हुआ है ताकि तब जब भी हम इसको वेयर करें तो हमें कोई प्रॉब्लम ना हो। आप लेदर देख सकते हैं, बहुत ही स्ट्रेची है। मैं इसको खींच के दिखाता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने बहुत ज़्यादा बहुत स्ट्रेची है। और यहाँ पे ये हमें एक लेदर पैड दे रखा है जिनमें ये तीनों लेदर स्ट्रेची रबर्स इसमें बंधे हुए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमें एक कंट्रोलर मिल जाता है, इसकी मदद से हम इनको सेट कर सकते हैं अपने साइज के अकॉर्डिंग।
एंड अब आपको इसका एक बहुत बढ़िया फीचर दिखाने जा रहा हूँ, जो कि है लेंस एडजस्टेबल। इससे हम लेंस को एडजस्ट कर सकते हैं लाइक this. ये दो इस तरफ ये वाला लेंस इस तरफ आ गया है और ये वाला लेंस इस तरफ है। जैसे इसका मतलब है कि दोनों लेंस बीच की तरफ कॉन्टैक्ट हो गए हैं। अब इन दोनों को अगर मैं बाहर कर दूंगा तो ये दोनों लेंस बाहर की तरफ चले जाएंगे। आप इस वीडियो में इसको इस तरह देख सकते हैं। मैं इसको फिर हिलाता हूँ, आप देखना ये हिला, इसको भी हिलाता हूँ, इस तरफ आ गया। और दूसरा फंक्शन है कि हमें लेंस आगे पीछे करना है, तो अगर आपको ज़्यादा ही प्रॉब्लम हो रही है, आइज में पेन हो रहा है, तो आप लेंस को दूर कर सकते हैं ऐसे। दोस्तों मैं आपको इधर दिखाता हूँ कि कैसे वर्क करेगा। मैं लेफ्ट वाले लेंस को पहले आगे पीछे करता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं ये लेंस हिल रहा है। और दोस्तों अब मैं आपको राइट वाले लेंस की बारी दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं राइट लेंस भी हिल रहा है। दोस्तों ये बहुत बढ़िया फीचर है इस VR का। दोस्तों VR की unboxing तो हो गई है और इसकी फीचर भी बता दी हैं। और जो मेन बात है वो है जहां आपको अपना फ़ोन एडजस्ट करना होगा। तो दोस्तों वो सिम ट्रे नहीं, एक फ़ोन ट्रे यहाँ से निकलेगी, यहाँ से, जस्ट यहाँ से, यहाँ ऐसी लगी होती है, हमें इसे खींचना होता है। यहाँ से एक फ़ोन हमारा डल जाएगा इसमें, इसको हम ऐसे खींचेंगे, यहाँ अपना फ़ोन डालेंगे और ऐसे बंद कर देंगे। बंद नहीं होगा, जितना हमारा फ़ोन होगा उतना ही रहेगा। और ये फ़ोन को बिल्कुल नहीं गिराएगा, आप बिल्कुल ना डरिए। ये 4.7 इंच से लेके 6.0 इंच के फ़ोन को सपोर्ट करता है, उन सब के साथ कंपैटिबल है, तो ये बहुत बढ़िया है। दोस्तों इसी के साथ हमारी एक unboxing वीडियो हो गई है, जिसमें आपको एक मैंने VR box और उसके साथ उसके ब्लूटूथ कंट्रोलर की एक unboxing दिखाई है। दोस्तों इसकी रिव्यू वीडियो मैं अभी कुछ ही दिनों में आपको इसी चैनल पे दिखाऊंगा, तो उसे देखने के लिए आप हमारे चैनल the prime take को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपको कोई भी सुझाव या सवाल की आवश्यकता पड़ती है तो आप नीचे कमेंट्स में ज़रूर बिल्कुल जाने से झिझकिए ना। तो मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा इस VR box का रिव्यू।